नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Word में marksheet कैसे बनाते हैं इसका पूरा प्रोसेस step by step दिखाऊंगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक Table को यहाँ पे डिज़ाइन किया है। बिल्कुल ऐसा ही Table मैं आपको Microsoft Word में step by step बना के दिखाऊंगा और उसके साथ ही टोटल और एवरेज के फॉर्मूला को भी मैं यहाँ पे आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको Microsoft Word के एक नए पेज को ओपन कर लेना है। फिर Table को इंसर्ट करने के लिए आपको जाना होगा इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है Table में। Table में क्लिक करने के साथ ही आपको यहाँ पे बहुत सारे सेल दिखेगा। यहाँ से भी आप Table को इंसर्ट कर सकते हो या फिर आप नीचे insert Table में जाके आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नंबर ऑफ कॉलम और नंबर ऑफ रो को देना होगा। तो मैं यहाँ पे कॉलम में लिखूंगा सेवन और नंबर ऑफ रो में भी मैं यहाँ पे लिखूंगा सेवन। जस्ट एक बार ओके में आके आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो सेवन बाई सेवन एक Table यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है। अब दोस्तों आपको सबसे ऊपर वाला जो रो है इसको आपको यहाँ पे मर्ज कर लेना है। इसके लिए आपको यहाँ पे यहाँ पे जाके एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही ऊपर का टोटल रो देखिए यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है। इसके बाद आपको जाना होगा लेआउट टैब में। लेआउट टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है मर्ज सेल में। क्लिक करने के साथ ही दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो सारे सेल जो है वो यहाँ पे मर्ज हो चुके हैं। अब आपको यहाँ पे अलाइनमेंट को यहाँ से सेंटर कर देना है। अब मैं दोस्तों यहाँ पे Table हेडिंग में लिखूंगा marks statement. फिर आपको नीचे चले आना है और यहाँ पे लिखना है name, class, English, math, science, total, average. फिर आपको यहाँ पे नीचे आना है, यहाँ पे लिखना है स्टूडेंट नेम, क्लास, इंग्लिश का मार्क्स, मैथ का मार्क्स, साइंस का मार्क्स। ऐसे आपको कुछ डेटा यहाँ पे एंट्री कर लेना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे कुछ डेटा एंट्री कर लिया है। अब मैं यहाँ पे आपको एवरेज और टोटल को कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। दोस्तों MS Word के marksheet में अगर आपको टोटल और एवरेज दोनों को कैलकुलेट करना है तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एवरेज को कैलकुलेट करना होगा, क्योंकि फॉर्मूला ही कुछ ऐसा है। तो हम यहाँ पे फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे। इसके लिए एवरेज के फर्स्ट सेल में जाके क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद आपको जाना होगा लेआउट टैब में। लेआउट टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है फॉर्मूला में। फॉर्मूला में क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए फॉर्मूला के एक विंडो ओपन हो चुका है और यहाँ पे देखिए फॉर्मूला बॉक्स में लिखा है इक्वल सम लेफ्ट। इसको आपको इरेज करके लिखना होगा इक्वल एवरेज फर्स्ट ब्रैकेट में लेफ्ट लिखने के बाद जस्ट एक बार ओके में आके आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए एवरेज जो है वो कैलकुलेट हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने फॉर्मूला में लिखा है इक्वल एवरेज लेफ्ट, मतलब कि लेफ्ट साइड में जितने भी नंबर होंगे उसका एवरेज यहाँ पे निकल के आ जाएगा। अगर हम यहाँ पे पहले टोटल को कैलकुलेट करते तो फिर टोटल का जो नंबर आता वो भी यहाँ पे इंक्लूड हो जाता। तो इसीलिए हमने यहाँ पे सबसे पहले एवरेज को कैलकुलेट किया है। अब दोस्तों बाकियों के एवरेज को कैलकुलेट करने के लिए आपको नीचे आना है और यहाँ पे कंट्रोल वाई प्रेस करना है। तो ये देखिए कैलकुलेट हो चुका है। नीचे आना है कंट्रोल वाई, नीचे आना है कंट्रोल वाई। तो ये देखिए बाकी सारे का एवरेज जो है वो यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। कंट्रोल वाई का मतलब है यहाँ पे रीडू, मतलब कि जो फॉर्मूला हमने सबसे पहले सेल में अप्लाई किया था वही फॉर्मूला हम यहाँ पे बाकी सारे सेल में कंट्रोल वाई प्रेस करके अप्लाई कर रहे हैं। अब मैं दोस्तों आपको सेम प्रोसेस फॉलो करके टोटल को कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। इसके लिए आपको टोटल के फर्स्ट सेल में जाके क्लिक करना है। इसके बाद आपको जाना होगा लेआउट टैब में। लेआउट टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है फॉर्मूला में और यहाँ पे देखिए फॉर्मूला ऑलरेडी लिखा हुआ है इक्वल सम फर्स्ट ब्रैकेट में लेफ्ट। यही आपका टोटल का फॉर्मूला है। ये फॉर्मूला ऑलरेडी लिखा हुआ है। जस्ट एक बार आपको ओके में आके क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए टोटल जो है वो कैलकुलेट हो चुका है। बाकियों के टोटल को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट यहाँ पे आपको नीचे आना है, कंट्रोल वाई प्रेस करना है, कंट्रोल वाई, नीचे आना है, कंट्रोल वाई, कंट्रोल वाई। ये देखिए बाकी सारे का टोटल यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। तो दोस्तों ये हो गया मेरा Table का पूरा काम। अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पे इस Table में डिज़ाइन अप्लाई करके दिखाऊंगा। इसके लिए आपको Table में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जाना होगा डिज़ाइन टैब में। यहाँ पे आपको बहुत सारे Table स्टाइल देखने को मिलेंगे। यहाँ से आपको ये जो बटन है मोर बटन में जाके आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से बहुत सारे Table स्टाइल आपको मिलेंगे। यहाँ से आप किसी भी Table स्टाइल को अप्लाई कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे इस स्टाइल को अप्लाई कर दूंगा। क्लिक करने के साथ ही दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो वो स्टाइल जो है वो यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Word में marksheet को बना सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.